हेलो मैं डॉक्टर शवेता आई फिजोधेरपिस्ट रम ंडेली आज हम इस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं वह बहुत ही कॉमन टॉपिक है जो पोस्ट कोविट लोगों में हो रहा है जिसकी वज़ा से लोगों में डेथ भी हो रही है तो आज हम उस टॉपिक के इसे recovery में आ चुके हैं उसके बाद यूनकी death हो जा रही है due to black fungus तो actually में ये black fungus होता क्या है क्यों होता है हम इससे अपने आपको कैसे prevent कर सकते हैं ये सब चीजे मैं आपको आज बताऊंगी detail में तो सबसे पहली बात कि black fungus होता क्यों है किसलिए होता है और अभी ही ये क्यों common हुआ है black fungus जिसे हम scientific language में myocor mycosis भी कहते हैं जो की एक fungal disease है जो पहले भी होती थी बट अभी post covid लोगों में जादा इसलिए होती है क्योंकि उनकी immunity weak हो जाती है इसलिए वो जादा amount में attack करता है body को क्योंकि हमारा immune system इतना weak हो जाता है कि उसके अंदर pathogens या फिर कोई microorganisms जो होते हैं उनसे लड़ने की शक्ती नहीं बच पाती है तो वो हमारे lungs पे, हमारे nose पे, हमारे ice पे ऐसे बहुत सारे organs पे attack करते है जिसकी वज़े से वो organ इतना जादा infect हो जाता है या तो हमें उसे निकालना पड़ता है या हमें medicines लेनी पड़ती है कुछ cases में death हो जाती है अगर वो ही case worse हो जाता है तो जब हम bread को गीला करके उस पे moisture डालके रख देते हैं कुछ time के लिए दो तिन दिन बाद देखेंगे तो उस पे एक greenish type या blackish type का material इकठा हो जाता है वो bread खरा हो चुकी होती है उसे ही हम fungus कहते हैं तो इसी तरीके से अगर हमारी body में भी moisture का content जादा रहेगा तो हमारी body में भी fungal infection होने के chance सबसे जादा होते हैं तो सबसे पहली बात ये post covid ही क्यूं हो रहा है क्यूंकि post covid में ये देखा गया है कि जब covid का time चल रहा होता है लोगों में oxygen दिया जाता है उसमें भी water content होता है दूसरी बात की steroids जो हम देते हैं ये steroid और जो body whittlers लेते है उस steroid में difference होता है ये steroid हम lungs की inflammation को जो उसमें infection हो गया है उसको कम करने के लिए देते हैं तो ये steroid क्या करता है हमारी body में glucose के content को increase कर देता है जब glucose का content increase होता है तो हमारी body में नमी हो जाती है जिसकी वज़े से infection के chances जादा होते हैं the next thing is that कि जो black fungus होता है ये majorly diabetic patients को होता है क्योंकि उनमें जो है जादा एक तो immunity उनकी weak होती है दूसरा हम देखते हैं कि जो diabetic patients होते हैं उनमें healing power बहुत कम होती है जब भी कोई cut लग जाए या कुछ हो जाता है तो उनका वो part जो है बहुत दिनों के बार ठीक होता है as compared to a normal human being तो उनको सबसे जादा prevent करने की जरुएत है वो diabetic medicines पे चलते हैं insulin लेते रहते हैं तो उनमें immunity वैसे ही weak होती है तो सबसे majorly chances जो होते हैं black fungus के वो diabetic patients में होते हैं अचा ये होता क्यों है firstly ये इसलिए होता है कि जो हम steroid ले रहे हैं मैंने आपको पहले ही बताया दूसरा immunity weak हो तीसरा covid जब हम covid से ठीक हो चुके होते हैं जाते हैं अपने घर पे mask नहीं लगा रहे हम air के content में आ रहे हैं जो fungus होता है वो air में होता है water में होता है soil में होता है तो हम अगर इन सब चीज़ों के contact में जब आते हैं तो वह हमारे nostrils के थूरू या फिर कहीं हमें cut लगा होता ह उसके थरू हमारी body में enter कर जाते हैं जब वो हमारी body में enter कर जाते हैं तो वो धीरे धीरे अपना area बनाने लगते हैं colonies बनाने लगते हैं वहाँ पे इकटे होके वो अपनी family generate करने लगते हैं तो सबसे पहले अगर हम देखें की covid के patients में वो nostrils से एंटर लेते हैं नाक में पह हम चीक्स के पास उनके स्वैलींग हो जाती है तो इससे भी पदा चलता है आइस में इंफेक्शन पहुंग साहता है नॉस्टियुंस गुष्म में infection पहुंचने लगता है तो जब ये infection brain या lungs में पहुंच जाता है तब ये ज़ादा severity में होता है अगर nostrils तक है mouth पे है एक और चीज़ की upper jaw में होता है upper jaw हम इसे palate ये कह सकते है यहाँ पे तो palate में भी अगर हम देखेंगे कि अगर अपने मुगों को खोल करके देखेंगे तो हमें एक blackness सा उपर की तरफ upper jaw या palate पे नज़र आएगा तो उससे भी पता चलता है कि हमें black fungus हुआ है तो ये एक majorly uncommon था पहले around four to six months में कोई एक या दो patients आते थे बट due to this medicines, these covid type of things ये अभी जादा normal हो चुका है पहले ये उन patients में होता था जिनका या तो organ transplant होता था कोई बड़ी surgeries होती थी तो उन में जब immunity वीक हो जाती थी क्योंकि उसमें भी steroids दिये जाते थे और glucose level को normal रखने के लिए diabetes को normal रखने के लिए हम medicines देते थे तो उसमें water content जादा होता था वो moisture करते थे moisturize रखते थे हमारी body को तो उसमें भी fungal infection होने के chances जादा रखते थे तो अभी भी वह हो रहा है बट अभी हम steroid का यूज़ जादा कर रहे हैं तो हमें ये problem हो रही है blurness होने लगेगा हमें दिखना बंद हो जाएगा जब दिखना बंद हो गया तो वो जादा infection हो चुका है blurness तक तो ठीक है बट अगर ऐसा कुछ होता है तो हमें properly जाके physician और doctor को दिखाना पड़ेगा तो अगर कोई भी ऐसे science आपको nostrils में irritation, nose में pain या cheeks के पास आपके swelling होता है या ear में pain होता है या आपको खांसी आ रही है उसके बाद भी गले में irritation हो रहा है तो आप फॉरण जाके doctor को दिखाएं और medicine लें कुछ जादा बड़ी problem नहीं है बढ़ हाँ अगर आप इसको ignore करेंगे तो यह problem और बढ़ जाएगी ठीक है so अब हम इसको treat कैसे कर सकते हैं treat ऐसे कर सकते हैं कि anti-fungal drugs आते हैं कुछ जो हम doctor के पास जाएंगे तो आप बिना prescription के drugs तो ले ही ना बिलकुल जब आप doctor के पास जाएंगे तो वो आपको कुछ anti-fungal drugs देगा उससे आप ठीक हो सकते हैं second thing if in case आपका problem जादा बढ़ गया है तो हम इसको जिस एरिया में या जिस पार्ट में हुआ है जैसे कि अभी आपने सुना होगा कि कुछ लोगों की death हो गई या कुछ लोगों की eyes को remove करना पड़ा तो ये cases भी आ रहे हैं क्योंकि हम पहले इस चीजों को ignore करते हैं हमें पता नहीं होता तो आपको अगर हलका फुलका भी कोई sign नजर आता है तो आप फॉरण जाके doctor को दिखाएं तो आपको इस situation तक नहीं पहुँशन पढ़ेगा the third thing is कि हमें पता कैसे चलेगा कि ये infection हमारे brain तक या lungs तक पहुँश गया है तो इसके लिए the best thing is that you have to make your CT scan और MRI तो आपको ये दो test कराने पड़ेंगे जो कि आपको doctor prescribe करेगा lungs तक अगर infection पहुँश चुका है fungal infection after covid भी तो भी आपको symptoms covid जैसे ही आएंगे जैसे कि सांस लेने में आपको तकलीफ होने लगेगी फिर से तो आप जब test कराएंगे तब आपको पता चलेगा कि कितना infection हुआ है अब यही infection अगर पूरे lungs में हो जाता है तो death के chances होते हैं अब brain में completely अपनी colonies create कर लेता है तो death के chances होता है last thing is that कि हमें इससे prevent अपने आपको हमेशा mask पहन के रखना है किसी भी after covid अगर आप covid से ठीक हो चुके हैं तो भी आपको किसी भी contaminated जगहें पे soil में नहीं जाना आपको बाहर किसी ऐसे polluted जगहें पे नहीं जाना जहां से आपको infection का खतरा बढ़ सकता है दूसरा आप control इसको कर सकते हैं जैसे अगर आप diabetic patients हैं तो अपनी diabetes को properly control रखें अगर आप नहीं control रखते हैं तो आपको होने के 80% chances हैं next thing कि आप अपने आपको safe इसी तरीके से रख सकते हैं दूसरा कि यह जो है कभी एक से दूसरे में नहीं फैलता है इस चीज से बिल्कुल aware रहने की जरूरत है as covid जैसा कि हम जानते हैं कि coronavirus जो है वो अगर आपके किसी को घर में हुआ है आपके आसपास में किसी को हुआ है तो वो contaminate करके इदर उदर आप किसी को छूम नहीं सकते फैलेगा बट ऐसा इसमें नहीं होता black fungus में आपको इस तरीके से नहीं हो सकता आपको हुआ है तो आपक जाते हैं कुछ और जानना तो आप comment करके बता सकते हैं thank you stay safe stay strong